हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है हिमांशु पराशर और आप देख रहे हैं hashtag himanshu songs fun भी एजुकेशन भी। तो जैसे कि मैंने आपसे सभी से कहा था कि मैं एक वीडियो लाऊँगा जिसमें मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगा कि आपको online study kaise karna है। देखिए, बहुत ध्यान से बात को सुनिएगा मेरी, एक एक बातों को बहुत ध्यान से सुनना है और कुछ नहीं करना है, है ना। ओके, सो online study का टाइम आ गया है, है ना। हम सब यूट्यूब पे और कई सारे एप्लीकेशंस पे हम पढ़ रहे हैं, है ना। अब एक बात को समझिए, यूट्यूब उसमें से नंबर वन है जिस पे हर स्टूडेंट, हर आदमी जाता है। अगर उसको कोई टॉपिक देखना है या उसको कोई न्यूज़ देखना है, कुछ भी, हम स्टडी की बात कर रहे हैं तो हम टॉपिक की बात करेंगे, है ना। तो अगर उसको कुछ भी देखना होता है तो वो यूट्यूब पे आता है, है ना। आप कहीं भी कोई भी ऑनलाइन कंटेंट से जुड़े हैं, ऑनलाइन कोचिंग से अगर आप कोई भी जुड़े हैं, कोई भी यूट्यूब चैनल से अगर आप जुड़े हैं, तो आपको क्या-क्या बातें याद रखनी है, किस तरीके से स्टडी करना है, इस मैटर पे मैं आज बात करने जा रहा हूं। उससे पहले एक बात मैं आपको बता दूं, इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आप मुझसे प्रॉमिस कीजिए कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, क्योंकि ये जो मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूं, ये वीडियो अभी तक पहला वीडियो होगा ये, क्योंकि अभी तक किसी ने ये नहीं बताया है यूट्यूब पर। क्लियर? आगे बढ़ते हैं हम, है ना। 10 Wonderful Rules के बारे में हम बात करेंगे जो online study के ऊपर बेस्ड हैं, जो मैंने डिसाइड किए हैं या मैंने अपने हिसाब से एनालाइज करके आपको मैं प्रेजेंट कर रहा हूं। ठीक है, तो ये 10 Wonderful Rules हैं जिन पे हम बात करेंगे कि हम किस तरीके से online study करें। ठीक है, पहला rule, watch only one teacher for one subject. अब बहुत ध्यान से सुनिएगा, इंग्लिश में लिखा हुआ है, परेशान होने वाली बात नहीं है, मैं हिंदी में उसको सारी चीज़ों को ट्रांसलेट करूंगा। सुनिएगा, आपको एक ही टीचर को फॉलो करना है एक सब्जेक्ट के लिए। क्लियर? फिर से, फॉर एग्जाम्पल आप इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, आपको एक ही टीचर फॉलो करना है। पहली चीज बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि अगर आप दो टीचर तीन टीचर से पढ़ते हैं तो गारंटी आपके एग्जाम्पल्स मिसमैच होंगे, आपका कॉन्सेप्ट भी शायद मिसमैच हो जाए। क्लियर? समझ रहे हैं मेरी बात को? समझाने का तरीका सबका अलग होता है। सारे एजुकेटर जितने भी यूट्यूब पे हैं या अदर एप्लीकेशंस पे हैं या कहीं और हैं, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सारे टीचर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, पर आपको एक को चूज़ करना है। आप चूज़ कैसे करेंगे? आपको ये देखना है कि आपको समझ में आता है क्या उस एजुकेटर का, उस टीचर का, क्या वो टीचर आपको अच्छे से डिफाइन कर पाता है, है ना, बिना गुस्सा किए अच्छे से वो समझा पाता है, ये आपको देखना है, है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं।
Multiple teacher does not watch, don't watch it, आपको नहीं देखना है मल्टीपल टीचर्स को, है ना, जो कि मैंने रूल टू क्या है, रूल टू के, रूल टू पे बात करते हैं। Do not watch teachers who waste your time. देखिए आपको उन टीचर्स को नहीं देखना है जो आपका टाइम वेस्ट करते हैं। सुनिएगा मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए यूट्यूब पे आपको हजारों एजुकेटर मिल जाएंगे, इकोनॉमिक्स के, बिजनेस स्टडीज़ के, अकाउंट्स के। समझिएगा मेरी बात को, बहुत ध्यान से समझिएगा। पर सबसे बड़ी बात क्या है, देखिए कई सारे लोग अपना जो वॉच टाइम होता है वो बढ़ाने में लगे रहते हैं, तो काफ़ी बड़ी-बड़ी वीडियो बनाते हैं, आधे घंटे की, एक घंटे की, जिसमें से आप ये मान लीजिए कि कम से कम बीस से पच्चीस मिनट सिर्फ बातें होती हैं और इसके अलावा कुछ भी नहीं होता। तो ऐसी जगह टाइम वेस्ट मत कीजिए, मेरी बात मानिएगा, नहीं तो बाद में इसका बहुत बड़ा डिसएडवांटेज आपको देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, आपको उन एजुकेटर या उन टीचर्स को नहीं देखना है जो आपका टाइम वेस्ट करते हैं और बार-बार रीशेड्यूल कर देते हैं, या फिर, या फिर बहुत टाइम बाद आपको समझाते हैं कॉन्सेप्ट। पहले इधर-उधर की बातें करते रहेंगे, करते रहेंगे, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड बातें नहीं करेंगे, इधर-उधर की बातें करते रहेंगे, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, यहाँ ये इंडिया में ये हो रहा है, वो हो रहा है, ये सब, ये सब आपको बाद में अपने फ्री टाइम में चेक करना है कि न्यूज़ में क्या हो रहा है क्या नहीं, पर पढ़ाई के टाइम पे तो आप अपना टॉपिक की ही बात करेंगे ना, है ना। तो आप जिस एजुकेटर को फॉलो कर रहे हैं वो आपको अच्छे से एक्सप्लेन करे आपके कॉन्सेप्ट को, ना कि दुनियादारी की बातों को। पहली चीज क्लियर हो गई। दूसरी चीज थी हमारी, है ना, तो हमको उन टीचर्स को फॉलो नहीं करना है जो हमारा वेस्ट करते हैं हमारे टाइम को, है ना। थर्ड रूल क्या कहता है, कोचिंग टीचर्स फाइट। देखिए क्या होता है आजकल, आजकल एक कंट्रोवर्शियल एक चीजें बन जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ले लीजिए, किसी का यूट्यूब चैनल है, उस पर कई सारे सब्सक्राइबर्स हो गए, तो उस पर उल्टी सीधी कमेंट करना, फाइट करना, हम, हम स्टूडेंट ही फाइट करने लगते हैं कि अरे वो टीचर अच्छे हैं, नहीं नहीं किसी ने बोला नहीं नहीं वो टीचर अच्छे हैं, तो हम सब एक आपस में फाइट करने लगे कि ये टीचर अच्छा है वो टीचर। तो इन टाइप, इन टाइप की चीज़ों में बिल्कुल आपको पार्टिसिपेट नहीं करना है। हमको किसी से कोई मतलब नहीं है कौन सा टीचर अच्छा है कौन सा टीचर अच्छा नहीं है, आप चूज करो, ये आपका पॉइंट है, ये आपका डिसीजन है, ये आपको लेना है ऐसा डिसीजन। आपको किस टीचर से पढ़ना है, आपको किस एजुकेटर से यूट्यूब पर पढ़ना है। क्लियर? ये वाली बात अगर क्लियर है तो लाइक बटन पर प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। समझ रहे हैं हम मेरी बात को, है ना। ये वीडियो देखने के बाद आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा, क्योंकि यूट्यूब पे अगर कोई सिंसियरली स्टडी कर रहा है ना तो मैं डेफिनेटली गारंटी दे सकता हूं उसको कई सारा, कई तरह का कंफ्यूजन होगा। तो आप ये वीडियो शेयर करना जिससे कंफ्यूजन कई सारे बच्चों का क्लियर हो जाए। क्लियर है ये मेरी बात, है ना? तो हमको टीचर्स की फाइट में नहीं पढ़ना है, ना ही किसी से फाइट करनी है। टीचर्स की फाइट ही नहीं, स्टूडेंट में भी फाइट नहीं करना है, कमेंट्स पे भी फाइट नहीं करना है, कुछ भी ज़रूर नहीं है। आप अपना कंटेंट पढ़िए, वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, आपको फीडबैक देना है फीडबैक दीजिए और चले जाइए, दूसरी वीडियो देखने लगिए। बस इतना सा काम है, आपको अपना काम निकालना है, बस खत्म बात। और जो आपको एजुकेटर पढ़ा रहा है उसका सम्मान करना है, ये सबसे बड़ी बात होती है, है ना। ये बात आपको समझाने की जरूरत नहीं है, आपको पता होगा। ओके, मेक्स नोट्स। देखिए एक बात बहुत ध्यान से सुन लीजिए, टोटल इस चैनल पे कॉमर्स से related BCom first year second year eleven twelfth commerce से रिलेटेड मैं कम से कम <clears throat> सॉरी सौ वीडियोस डाल चुका हूं अभी तक इस यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। एक बात पर मैं हमेशा बोलता हूं, आप नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आप हमेशा एक बात को याद रखिए, आपको नोट्स बनाना बेहद ज़रूरी है। यदि आप नोट्स नहीं बना रहे हैं तो आप ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। मेरी बात मानिएगा, बहुत ध्यान से बात मेरी सुनिएगा। देखिए, जो आपको एजुकेटर एजुकेटर पीडीएफ दे रहा है या जो भी यूट्यूब चैनल आपको पीडीएफ दे रहा है, वो पीडीएफ आपको इसलिए दे रहा है क्योंकि आपको हेल्पफुल हो। प्लस इसी के साथ साथ आप क्या बेवकूफ़ी कर रहे हैं, या बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं वो क्या कर रहे हैं, वो नोट्स नहीं बना रहे हैं। उनको क्या लग रहा है यार इसको क्यों, इस, इस पीडीएफ को क्यों कॉपी करें हम। यही सबसे बड़ी गलती है। मेरी बात याद रखिए, डाटा भरा रहता है। मेरे, मेरे मोबाइल में इतना सारी पीडीएफ पड़ी रहती है, मेरे को खुद को नहीं पता रहता। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? पर मैं जो नोट्स बनाता हूं वो मेरे को पता रहता है। समझ रहे हैं इस बात को, है ना? मैं इसलिए अपनी वीडियोस जब भी अपलोड करता हूं, मैं बाकायदा लिख के एक एक चीज एक्सप्लेन करके आपको पढ़ाता हूं। कॉमर्स पर बिजनेस स्टडीज हो गई, इकोनॉमिक्स हो गई, अकाउंट्स हो गई, जो भी मैं आपको समझाता हूं लिख के समझाता हूं। इसी के साथ साथ मैं बोलता हूं आप नोट डाउन कीजिए, समझिए और पढ़िए। क्लियर? तो नोट्स बनाना जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, रीड बुक्स। देखिए कई सारे यूट्यूब चैनल, कई सारे एजुकेटर, कई सारे टीचर ये बोलते हैं कुछ मत करो बेटा, हमारी पीडीएफ से पढ़ो और बुक पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। वो खुद ही आपको बता देंगे, खुद ही सजेस्ट कर देंगे कि बुक पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज आने वाला है आपकी जिंदगी में यदि आप बुक नहीं पढ़ेंगे तो। बुक यार, बुक पढ़ने के लिए होती है, बुक ये थोड़ी खराब थोड़ी है, बुक कोई बेवकूफ थोड़ी है जो लिख रहा है बुक। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? बुक पढ़ना बेहद जरूरी है। बुक पढ़ना सेल्फ स्टडी का पार्ट है। आप क्या चाहते हैं, दिन भर मोबाइल खोल के बैठे रहेंगे आप 24 घंटे? 24 घंटे क्या आप मोबाइल के सामने पढ़ते रहेंगे? नहीं, आपको सेल्फ स्टडी करना जरूरी है और सेल्फ स्टडी आप बुक से कर पाएंगे। ऐसे एजुकेटर जो बोलते हैं कि आप सिर्फ कुछ मत कीजिए, बुक पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है, आप बस वीडियो देखते रहिए, वो अपना वॉच टाइम बढ़ाना चाहते हैं, अपने व्यूज बढ़ाना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा। आप, हाँ, जिनको प्रॉब्लम है, जिनको नहीं पढ़ना बुक, जिनके पास बुक नहीं है वो देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। पर जिनके पास बुक्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें बुक को कंप्लीट करने का। मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा कि आप ऑनलाइन मत पढ़ो, आप ऑनलाइन पढ़ो, क्योंकि आपको एजुकेटर अच्छा पढ़ाते हैं। पर वो एजुकेटर जो ये बोल रहा है कि बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो आपसे गलत बोल रहे हैं। आपको बुक पढ़ना ज़रूरी है, बिल्कुल ज़रूरी है। आगे जाते हैं, शेड्यूल एंड सेल्फ स्टडी। देखिए, एक शेड्यूल बना लीजिए और सेल्फ स्टडी ज़रूर कीजिए। इस पॉइंट पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा, क्योंकि रीज़न ये है कि शेड्यूल आपको अपने अनुसार बनाना है, अपने अकॉर्डिंग बनाना है। सेल्फ स्टडी आपको करनी करनी है। आप वीडियो एक देखें, चाहे दो देखें, चाहे तीन देखें पूरे दिन में, पर आप सेल्फ स्टडी उन्हीं वीडियो को रिवाइज कीजिए, है ना, उन्हीं वीडियोस को रिवाइज कीजिए। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। Do no do not read comments. देखिए, जब भी हम वीडियो देखते हैं ना, तो हम कमेंट्स पढ़ते हैं, है ना, कमेंट्स पढ़ते जाते हैं, वीडियो देखते जाते हैं, कमेंट्स पढ़ते जाते हैं, वीडियो देखते जाते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात को? ये सबसे बड़ी हमारी क्या हमारे अंदर की एक क्यूरियोसिटी होती है कि अरे यार नहीं नहीं, मैं देखना चाहता हूँ कि ये कमेंट में और क्या लिखा है इस एजुकेटर के बारे में, कुछ कंट्रोवर्शियल बातें तो नहीं लिखी तो मैं पढ़ूंगा तो मेरे को बड़ा मजा आएगा। ये सबसे बड़ी आपकी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है जो आप ये ऐसा करते हैं अगर आप, है ना। बिल्कुल कमेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आपको लाइव चैट पढ़ने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये आपका सिर्फ टाइम वेस्ट करेंगे, आपका फोकस बिगाड़ेंगे। आपने देखा होगा रिकमेंड वीडियोस भी आती रहती हैं नीचे, है ना, कई सारी रिकमेंड वीडियोस आती रहती हैं, फिर आप उन पे क्लिक कर देते हैं, क्योंकि उनका थंबनेल जो होता है ना इतना शानदार होता है कि हम थंबनेल पे फिसल जाते हैं जाके और वीडियो पे क्लिक हो जाता है। ये हमारा लैक ऑफ फोकस सबसे बड़ी बीमारी है अगर हम पढ़ाई कर रहे हैं यूट्यूब पे या फिर अदर कोई एप्लीकेशंस पे या ऐप पे, तो ये सबसे बड़ी बीमारी है फोकस, लैक ऑफ फोकस, क्योंकि फोकस टूटता है हमारा पूरी तरीके से। समझिए इस बात को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आपको टॉपिक स्टडी करना है, तो आपको क्या बोला मैंने, कमेंट नहीं पढ़ने हैं, ठीक है, कमेंट्स नहीं पढ़ने, आपको अपना कमेंट करना है। अगर आपको कोई कमेंट करना है, कोई फीडबैक देना है, आप दीजिए और चले जाइए, दैट्स ऑल. क्लियर? आगे बढ़ते हैं। टॉपिक स्टडी, आपको जितना हो सके आपको टॉपिक स्टडी करना है, आपसे जितना हो सके आपको क्या करना है, टॉपिक स्टडी करना है। फॉर एग्जाम्पल, आपको इकोनॉमिक्स में स्टॉक और सप्लाई के बारे में समझना है या स्टॉक और फ्लो के बारे में समझना है, है ना। तो आप क्या करेंगे, आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं difference between stock and flow, difference between stock and, तो ऐसा आप ना क्या टॉपिक स्टडी इसे कहते हैं हम। मैं बेसिकली जो मेरा, मैंने जो चैनल बनाया है वो बेस्ड है टॉपिक स्टडी पे। मैं टॉपिक स्टडीज पे काम करता हूँ अधिकतर। मैं कवर करता हूँ, जैसे मैं इकोनॉमिक्स का ट्वेल्थ पूरा कवर करता हूँ, बीकॉम का कवर करता हूँ, है ना, जो चैप्टर्स होते हैं, जो सिलेबस होता है वो मैं कवर करता हूँ, पर मैं टॉपिक स्टडी के थ्रू कवर करता हूँ। ऐसे नहीं first chapter, second chapter, third chapter, इससे बंद जाता है। मैं आपको बांधना नहीं चाहता किसी चीज में। आप टॉपिक स्टडी कीजिए, आप डिपेंडेंट मत रहिए, पूरे मेरे पे डिपेंड हो जाएंगे तो फिर आगे क्या करेंगे आप, समझ रहे हैं आप मेरी बात को। तो टॉपिक स्टडीज कीजिए, ठीक है ना, ये मेरा व्यू है। वॉच वीडियो मल्टीपल टाइम्स। देखिए सुनिएगा इस पॉइंट को, इस पॉइंट में क्या बोलना चाह रहा हूं मैं, आपको एक वीडियो को दो से तीन बार देखना है एक ही एजुकेटर की। फिर से बता देता हूं, एक ही टीचर की वीडियो यूट्यूब पे या कहीं और आपको एक ही वीडियो, एक ही सब्जेक्ट, एक ही टॉपिक की मल्टीपल टाइम्स, मतलब कई बार देखनी है। क्यों? क्योंकि जिससे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। अगर हम नोट्स बना रहे हैं तो हम रिवीजन कर लें, या तो आप नोट्स बना के रिवीजन कर लो या फिर आप मल्टीपल टाइम्स देखने की एक बार कोशिश करो, आपको गारंटी आ जाएगा। क्लियर? ओके। अदर अगर मैं बात करूं अदर पॉइंट की, तो वो है एग्जाम ओरिएंटेड। एग्जाम ओरिएंटेड मतलब कई सारे ऐसे एजुकेटर हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाते हैं, है ना। एग्जाम ओरिएंटेड मतलब आपका सबसे अच्छा चैनल मैं बता देता हूं आपको, हैशटैग himanshu songs. हाँ बिल्कुल आप समझ लीजिए, क्योंकि मैं एग्जाम ओरिएंटेड चलता हूं पूरी तरीके से, क्योंकि मेरा, आप कोई ना कोई ओरिएंटेड देख लीजिए। जैसे आप जॉब कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, सॉरी जॉब नहीं, जॉब ढूंढ रहे हैं, मतलब उसका एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप समझिए इस बात को, आपको एक ऐसा चैनल सब्सक्राइब करना है जो एग्जाम ओरिएंटेड हो, ये नहीं कि वो आपको सब कुछ पढ़ा रहा है। देखिए एक बात समझ लीजिए, एसएससी का सिलेबस अलग होता है, रेलवे का सिलेबस अलग होता है, यूपीएससी एमपीपीएससी का सिलेबस भी अलग होता है, सभी का सिलेबस, हाँ डिफरेंस मिलता है, उन्नीस बीस तो रहता है ना, वो उन्नीस बीस पे ही सिलेक्शन बेस्ड होता है आज के समय में, उन्नीस बीस में। तो ये मत सोचिए कोई कोई बोलता है कि उन्नीस बीस का अंतर होता है, कोई अंतर नहीं होता, नहीं, उन्नीस बीस में ही सब कुछ हो जाता है। जो उन्नीस बीस का डिफरेंस होता है ना, उसमें ही सब कुछ हो जाता है। तो याद रखिए, ओरिएंटेड, आपका एम क्या है, आपका सपना क्या है, उसको पकड़ के आप अपनी स्टडी कीजिए। तो all the best all of you, thank you so much. इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा शेयर कीजिए, मैं टारगेट बना के चल रहा हूँ, कम से कम इसको दस से बीस हज़ार लोग देखें। So thank you so much इस वीडियो को पूरा देखने के लिए।